कर दोस्तों इस वीडियो में आज मैं आपको दिखाऊ हुआ पिछली वीडियो में हमने आपको दिखाया था दाने के बारे में बताया था और दाना बना के दिखाया था दाने का इस्तेमाल हमने भी किया है तो आईए हम अपने बच्चों को देख लेते हैं हमारे कवुत्रों के बच्चे हुए है उन्हें देख लेते हैं उस दाने से कैसा उन पर सभाव प्रवाव पड़ा है आईए देख लेते हैं बच्चे कैसे कैसे इनकी कवुत्रों के हुए यह देखें दोस्तों यह मैं फुलसरा जोड़ा जो देकर आया था दिखाया था मैंना पिछली वीडियो में आपको इसके बच्चा लगबख एक ही बच्चा है दोस्तों एक बच्चा निगला यह गंड़ा खराब हो गया था इसका यह देखें दोस्तों यह आठ दिन का बच चना, मक्का और बाजरा और गयों भी मिला गया उसमें ये देखिए आठ दिन का बच्चा है दोस्तों ये बहुत बहतरीन बच्चा है लाल पोटा है इसका लाल बाजू है इसके बहुत ही खुफसूरत बच्चा मुझे लगता है बहुत ही उड़ेगा ये ये दोस्तों 8 दिन का बच्चा है कोई कह देगा इस Ç architecture ये देखिए बहुत आच्छे बहुत चवटवर्जस्त बच्चे पल रहे हैं से ये आई हम दूस ये देखिए दूसरा जोड़ा है कि ये दोस्तों ये मादीन फुलसरी है यह इस वाले नरसे लगी हुई है मदरासी से यह देखिए इसके यह बच्चे दोस्तो लगबग चार या पांच दिन के हैं इनका रिजल्टी भी बहुत अच्छा है यह देखिए दोनों एकदम पराबर हैं यह दोनों नर्टी भी बहुत अच्छा है बच्चे यह भी बहुत अच्छा है पल रहे हैं इस दाने से यह देखिए और दोस्तों यह देख लीजिए वही मदरासी का जोड़ा है आपके इन्होंने अभी अंडे रखे पिछली वीडियों बताया था मैंने कि यह अंडे रखते हैं और इनके अंडों में बच्चे नहीं पढ़ते तो दोस्तों कुछ भाईयों हमारे बताया है कि इन्हें अंडा खिलाओ जर्दी हटा के उसका अंडे को उपर का सफेज सफ हैं लख लेंगे अंडे यह फुलसरा जोड़ा जोस्तों वह पहले जो बच्चे दिखाया उसका यह उसका माबाब हैं उसके यह इधर है इसके बच्चे इन्हां जोला है बहुत बहत्री इने यह तीन जोड़े हैं हमारे पास बस इस टाइम सारे मर गए थे पहले बीमार हो गए थे कुछ अब ने करें हैं मैंने खटे यह अगर आपको यह वीडियो पसंद आए तो प्लीस इस वीडियो को लाइक जरूर कर दें और कमेंड में बताए हमें कि आप भी अगर यह दाना खि अगर आपके पास कोई और उपाय हो नुक्सका हो तो जरूर बताये हमें कमेंड में दोस्तों हमारा चैनल है सब्सक्राइब जरूर कर दें और आने वाली वीडियो के लिए प्रीज बेल आएकन पर प्रेस कर दें और